अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से, जो हमें सत्तर माओं से ज़्यादा प्यार करता है। आज हम आपके लिए masala dosa की रेसिपी लेके आए हैं। आपकी बेहद फरमाइश पे हमने ये रेसिपी बनाई है। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना है masala dosa. तो आइए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है और इसके लिए हमने क्या-क्या सामान लिया है। दो कप हमने चावल लिया है। जितना चावल हमने लिया है उसका चौथाई हिस्सा हमने यहाँ पे उड़द दाल ली हुई है और जितनी उड़द दाल ली है उसका आधा हिस्सा हमने यहाँ पे चना दाल ली है। एक टेबल स्पून हमने यहाँ पे मेथी दाना लिया है। सभी चीज़ों को मिक्स करते हैं। दो कप चावल हो गया और इसमें हम शामिल करते हैं उड़द की दाल धुली हुई और इसमें हम शामिल करते हैं चना दाल और मेथी दाना। सभी चीज़ों को हम शामिल करके अच्छे से मिक्स करके इसे धुल लेंगे। तीन से चार पानी हम अच्छे से धुल लेंगे। बिल्कुल स्टार्च इसका निकल जाए, बिल्कुल साफ़ सा पानी हमारा हो जाए, इतना हम धुल लेंगे। और जल्दी है हमें तो हम बहुत ही हल्का सा गुनगुना पानी इसमें शामिल कर रहे हैं। आप चाहें तो ठंडे पानी में भी भिगा दें। पाँच घंटे छः घंटे तक आप पानी में भिगा के रख सकते हैं। यहाँ पे हमने थोड़ा सा गुनगुना पानी इस्तेमाल किया है ताकि हमारी दाल जल्दी से, हमारी दाल और हमारे चावल जल्दी से फूल जाएँ। चार घंटे के बाद हम इसे पीस लें। बहुत ही हल्का गुनगुना सा पानी डाला है, ज़्यादा गर्म पानी नहीं डाला है। और इसे हम भीगने के लिए रख देंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से सब चीज़ों ने पानी सोख कर लिया और बहुत अच्छे से सब फूल गया है। तो यहाँ पे हम पीस लेते हैं। पानी को हमने थोड़ा सा साइड पे रख दिया है, वही पानी हम यूज़ करेंगे पीसने के लिए। जो जिस पानी में हमने भीगने के लिए रखा था वही पानी हम यूज़ करेंगे। उस पानी को हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे और बहुत ही अच्छा सा हम पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरीके का कुछ पेस्ट बन गया है। बहुत ही ज़्यादा दरदरा नहीं होना चाहिए, लेकिन चावल हल्का सा दरदरा रहता है तो उससे बहुत ही क्रिस्पी बनता है। देखिए ऐसा ही इस तरीके का पेस्ट हमने बना लिया है। इसी तरीके से करते हुए हम अपना सभी पेस्ट पूरा बना लेंगे और इसे हम बाउल में शिफ्ट करते जा रहे हैं। देखिए सभी हमने पीस लिया है, सभी बैटर हमने तैयार कर लिया है। तो अगला स्टेप जो है इसे फेंटना है। इसे हम हाथ की मदद से फेंट रहे हैं। हाथ ही की मदद से फेंटना ज़्यादा बेहतर होता है। हाथ से फेंटेंगे आप तो हाथ की गर्मी से भी आपका बैटर जल्दी तैयार हो जाएगा, जल्दी फूल जाएगा। तीन से चार मिनट तक इसे फेंट के अच्छे से इसमें हवा भर दीजिए। ये भी बहुत ही ज़रूरी स्टेप होता है, इसे फेंट दीजिएगा और फिर इसके बाद हम इसे कवर करेंगे। देखिए हम प्लास्टिक से इसको रैप कर रहे हैं। आप किसी भी चीज़ से ढक के रख सकते हैं और ऊपर से इसे कपड़े से भी कवर कर सकते हैं। अभी बरसात का मौसम है, गर्मी तो बहुत है लेकिन नमी भी बहुत है। आप कपड़े से ढक के रख देंगे तो आपका बैटर जल्दी तैयार हो जाएगा। छः से सात घंटे के लिए हम इसे रखेंगे और इधर आइए हम तैयारी करते हैं अपने मसाले की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हमने पैन रख दिया है। पैन गर्म हो चुका है तो इसमें हम तेल शामिल करते हैं। एक टेबल स्पून हमने तेल डाला है। तेल के गर्म होते ही हमने इसमें एक चम्मच भर के राई शामिल कर दी है। राई चटकने लगी है तो इसमें हमने बहुत ही बारीक कटे हुए एक चम्मच अदरक के टुकड़े को जो कट कर लिया था उसे शामिल कर दिया है।
बस थोड़ा सा इसे हम फ्राई करेंगे और इसमें हम तीन बारीक सब्ज़ मिर्चों को शामिल कर रहे हैं। तीन सब्ज़ मिर्चों को हमने बारीक काट लिया था, इसे शामिल कर रहे हैं और थोड़ा सा हम इसे भूनेंगे, हल्की सी खुशबू आने लगेगी। देखिए हल्का सा हमने इसको फ्राई कर लिया है। तो इसमें हम अपना एक टेबल स्पून मूंगफली दाना शामिल कर रहे हैं। आपको पसंद हो तो शामिल करें, ना पसंद हो तो स्किप कर दें। आप इसकी जगह पे चने की दाल भी शामिल कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे हम रोस्ट कर देंगे ताकि हमारी मूंगफली थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो इसमें हम कड़ी पत्ता थोड़ा सा शामिल कर रहे हैं और इसमें हम शामिल करेंगे अपनी प्याज। दो प्याज को हमने देखिए इस तरीके से कट कर लिया था। छोटी प्याज थी, बड़ी प्याज हो तो एक ही प्याज कट कर लें। जिस तरीके से अंडे की भुर्जी के लिए कट करते हैं वैसे ही हमने कट कर लिया था। और इसे हम थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे, कोई कलर नहीं देना है, बस हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। तो इसमें हम शामिल कर रहे हैं थोड़ा सा मसाला, हल्दी पाउडर हमने एक चुटकी और आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर और आधे चम्मच से भी थोड़ा कम हमने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर दिया है। इसे हम अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा पानी हमने यहाँ पे शामिल किया है। नमक वाला स्टेप स्किप हो गया है, नमक भी ज़रूर डाल लें। और देखिए अच्छे से हमने एक प्याली जो थोड़ा सा छोटी वाली प्याली से पानी डाला था, इसलिए कि हमारे आलू बहुत अच्छे से मसालों के साथ मिक्स हो जाएं। इस तरीके से मैश करते हुए हमने अपने आलूओं को अच्छे से मिक्स कर लिया और अच्छे से भून लिया है। तो हमारे मसाले बिल्कुल रेडी हैं। और अब आते हैं हम अपनी सबसे ख़ास चीज़ nariyalkichatni की तरफ, जो इडली और dosa की जान होती है। बहुत ही अच्छे तरीके से हम nariyalkichatni बनाएंगे, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। खा के आपको एकदम बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। देखिए उसके लिए हमने जो सामान लिया है, कड़ी पत्ता है, पुदीना है, यहाँ पे आठ से दस हमने सब्ज़ मिर्चें ली हैं, थोड़ा सा इमली हमने ली है, एक अदरक का टुकड़ा है और एक प्याली हमने यहाँ पे मूंगफली का दाना लिया है और एक प्याली हमने यहाँ पे चने, भुने चने की दाल को लिया है। सभी चीज़ों को हम रोस्ट करने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पैन में हमने तेल डाल लिया है। तेल के गर्म होते ही इसमें हम अपनी मूंगफली शामिल कर देंगे। मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे। आंच को हमने हल्का रखना है। हल्की हल्की आंच पे हम मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। यहाँ पे हम फिर उसके बाद चने की दाल शामिल कर रहे हैं, इसको भी हम रोस्ट कर लेंगे। और अपनी मिर्चों को हमने थोड़ा सा तोड़ के डाल दिया है, अदरक को भी डाल दिया है और कड़ी पत्ते को, और इसमें पुदीना भी शामिल करके हम इसे थोड़ी देर तक फ्राई कर लेंगे।
देखिए थोड़ी देर तक हमने इसको फ्राई कर लिया है तो इसमें हम शामिल कर देते हैं अपनी इमली। इमली अपने हिसाब से शामिल कर लें, आपको जितना खट्टा पसंद हो उस हिसाब से शामिल कर लें। आँच को बंद करके हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और उसके बाद हम इधर तैयारी करते हैं नारियल की। एक पूरा गरी का गोला जो होता है, पूरा नारियल का गोला होता है, वही हमने लिया है कच्चे वाले नारियल का। और इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर रहे हैं ताकि हमें पीसने में आसानी हो जाए। और एक मुट्ठी हम सब्ज़ धनिया लेंगे ताकि उससे हमारा बहुत ही अच्छा खूबसूरत सा कलर आ जाए। देखिए सब चीज़ें ठंडी हो चुकी हैं तो इसे पहले हम थोड़ा सा ड्राई ही पीस लेते हैं। ड्राई पीसने से थोड़ा बारीक जल्दी हो जाता है, पीसने में आसानी हो जाती है। इस तरीके से सब हम सभी चीज़ों को फिर डाल के हम पीस लेंगे। सभी चीज़ों को पीसने के बाद इसमें हम शामिल कर रहे हैं देखिए थोड़ा सा नमक, और अभी हम इसमें और पानी डालेंगे और इसे बहुत ही अच्छा बारीक सा पेस्ट बनाएंगे। देखिए इसमें पानी भी हमने शामिल कर दिया है, नमक भी, और बहुत ही अच्छा बारीक सा फाइन सा पेस्ट हमने बना लिया है। और अब हम इसका बनाते हैं तड़का, जिससे कि हमारा टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। सरसों दाना हमने लिया है, उड़द की दाल ली है, लाल मिर्च हमने यहाँ पे लिया है साबुत, और थोड़ी सी हमने यहाँ पे हींग ली है। और हम इस्तेमाल करेंगे इसमें कड़ी पत्ते का, और बहुत ही अच्छा सा हम इसका तड़का बना लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेल को गर्म होने के लिए हमने रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया तो आँच को हमने बंद कर दिया है और उसमें राई हमने डाल दी है और फिर उसके बाद हमने इसमें उड़द दाल डाल दी है और इसको हम थोड़ा सा चला देंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से फटाफट से तैयार हो गई हमारी दाल। अब इसमें हम कड़ी पत्ता और लाल मिर्च भी हमने इसमें शामिल कर दिया है। अब हम अपने तड़के को इस पे डाल देते हैं। काफ़ी भरा हुआ है, थोड़ा सा कम कर लेते हैं। अब देखिए कितना खूबसूरत सा हमारा तड़का तैयार हो गया है। यकीन माने बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त ये चटनी बनती है। और इधर सात घंटा हो चुका है और यहाँ पे हम अपने बैटर को चेक कर लेते हैं। देखिए बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है, काफ़ी थिक है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी शामिल कर लेते हैं। और इसमें हम एंड में देखिए नमक शामिल कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स करके हम बहुत ही अच्छा सा अपना बैटर तैयार कर लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छे से इस तरीके से गिरने लगे। और यहाँ पे हमने एक पैन ले लिया है, हमने नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल किया है। और ये इस तरीके की कोई करछी ले लेंगे या फिर कोई हम कटोरी प्याली ले लेंगे। पैन को हम बहुत ही अच्छे से गर्म होने देंगे और इधर फिर से हम बैटर को अपना थोड़ा सा हिला लेंगे। पैन जब बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसकी आंच को हम मेंटेन करेंगे पानी डाल के, इसके ऊपर पानी डालेंगे और किसी कॉटन के कपड़े से इस तरीके से उसे पोंछ लेंगे।
और बहुत ही अच्छे से अब हमारा पैन तैयार हो गया है। तो इसके ऊपर हम अपना बैटर डालते हैं। देखिए कुछ इस तरीके का बैटर है और इसको हम हल्के हल्के से इस तरीके से सब तरफ फैला देंगे। जब थोड़ा ऊपर से पक जाएगा तो उसके बाद हम इस पर ऑयल लगा देंगे। सब तरफ से हम इस पर लगा देंगे, थोड़ा थोड़ा साइडों पे भी लगा देंगे ताकि वो आसानी से निकल जाए। देखिए बहुत ही अच्छे से पकने लगा है, बहुत ही खूबसूरत सा कलर आने लगा है और बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसकी साइडों को हम थोड़ा सा निकाल देते हैं। जब चिपकता है तभी क्रिस्पी बनता है। हमने निकाल दिया है ताकि हम इसके ऊपर मसाले लगा सकें और फिर इसको फोल्ड करने में हमको आसानी हो। देखिए इस तरीके से हमने मसाले को लगा दिया और इसे फोल्ड करके हम इसे निकाल लेंगे। कितना ज़बरदस्त कलर आया है, कितना क्रिस्पी सा बना है। देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा बना है ना। फिर इसी तरीके से फटाफट से हम दूसरा भी बना लेते हैं। हर दफ़ा इसकी आंच को मेंटेन करना और इसको पोंछना बहुत ज़रूरी होता है। आयल लगा रहेगा तो चिपकेगा नहीं और चिपकेगा नहीं तो वो क्रिस्पी नहीं बनेगा। देखिए इस तरीके से जब ऊपर से थोड़ा सा पक गया है तो इसके ऊपर फिर से हम आयल लगा लेंगे। लेकिन ध्यान रखें हर दफ़ा पानी डाल के जब अच्छे से आप पोंछ लेंगे तो उसका आयल निकल जाएगा, तभी चिपकेगा। और अगर चिपकेगा तभी बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, अगर चिपकेगा नहीं तो बहुत ही सौगी सौगी सा बन जाएगा। देखिए बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। तो इस तरीके से हम निकाल के इसे इसके ऊपर फिर से मसाला लगाएंगे और फटाफट से देखिए हमारा तैयार होता जा रहा है। कितना प्यारा सा हमारा कलर आ गया है। मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके आपने लाजमी बताना है कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। देखिए कैसे फटाफट से तैयार हो गया है हमारा क्रिस्पी क्रंची सा dosa और बहुत ही टेस्टी ज़बरदस्त सी चटनी के साथ। तो आइए इसे चेक कर लेते हैं कैसा बना है। देखिए कितना क्रिस्पी है, अभी तक कितना क्रिस्पी है, बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही अच्छा बना है। हमारी मेहनत आपको पसंद आई हो, हमारी काविश आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने अपनों के साथ शेयर भी कर दें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Easy Recipe By Shabina को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना हरगिज़ ना भूलें। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाय खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में, उम्र में बरकत अता फरमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।